आज का क्लास फिर जोग्रफी का में लूब क्लास करेंगे कर लिए इस्ट्री का क्लास करेंगे जो आज क्लास करेंगे पहले 64 का कुश्चन पहले देख लेते हैं 64 का कुश्चन है कौन मेघाले पठार का हिस्टा नहीं है मेघाले का पठार भारत में पुर्बुत्तर के राजिन है यह है मेघाले यह है मेघाले तो मेघाले पठार पर यहाँ जो पूछा गया है कौन हिस्टा नहीं है हिस्टा नहीं है वो पहाड़ी को लेकर के पूछा गया है कि कौन पहाड़ी मेघाले पठार का हिस्टा नहीं है तो मेघाले पठार का हिस्सा नहीं है भूबन पहाडियां भूबन पहाडियां नहीं है यहां पर बताय जा रहा है आपको अब मेघाले पठार पर क्या क्या है तो एक नमबर दो नमबर तीन नमबर एक नमबर का नाम है गारो गारो पहाडी खासी और तीन में जैन्तिया ठीक है गारो खासी जैन्तिया पहाणिया जो है ये मिघाले पठार पर है और ये तीनो जैन्जाती भी है गारो खासी जैन्तिया जैन्जाती का ही नाउन है ठीक है चली आगे देखते हैं अगला प्रस्ण है हुआ कि या शीक्ति-फोर का कुष्छुन सा बतात op equations ही लो भूल भूबन पहाड़िया में जो हील का भागे में जो है कहा है करकrence खाड़िया कुल जो हुआ मीजो हील में मिजो हील में फिकर की कि बात करें, तो यह हुआ उपरों का मनी पूर तो भोबन पहाड़ी इदर है, भोबन पहाड़ी, भोबन पहाड़ी, जो है, वो मिजो हिल का बाद है, ठीक है, मिचे वाला पाड़ पर, यह भोबन पहाड़ी है. आगे देखते हैं गारों खासी जनतिया पाड़ियां बेगाले पठार कांस है भी देख लिए हम लोग वा दर्रा जो सरवाजे कुछ आई परवस्तित है दर्रा कल थोड़ा सा दर्रा का एक चेप्टर निकला था टेक है बताए गया था दर्रा क्या है दर्रा जैसे दर्रा कहते हैं माले कि यह परवत है तो परवतों के बीच में जो गैप है आने जाने का रास्ता के लिए इसी को दर्रा कहते है यानि परवतों का हुआ निम्ण भाग जो आवा गमन का रास्ता परदान करता हो उसे दर्रा कहते है तो इसमें कौन दर्आ समादेक उचाईब रहे तो इसका answer है नाथूरा ठीक है नाथूरा अब आपको मालूम है कि नाथूरा दर्रा कहा है तो यह सिक्किम में है, ठीक है और जलेपला भी सिक्किम में है तो नाठुला दर्रा जो है शिख्किम में और आको मालूम है कि हमाले के बात कर रहा है और ये केवल चला गया है पाकिस्तान में तो हिमाले से अलग है बात ये तीनों हिमाले कही है तो जो नाफुला दर्रा है ये सिक्किम में और सिक्किम में हिमाले सबसे ज़्यादा उचा है भारत में इसलिए आप उसी अधार पर ये कोशन पूछ लिया गया है कि सबसे उचा दर्रा कोंने नाफुला ऐसी खैवर दर्रा से ओकर भारत में कौण कोण आया है तो दों खेमस एक पहला सिकंदर और फिर बाद में 22 खैवर दर्रा से ओकर के भारत में परवेश किया था चलिए आगे देखते हैं तो इसका एंसर हो गया नाखुला दगार आगे है करेवा मिट्टी जो जाफ्रान या केसर के लिए उप्योगी है पाई जाती है करेवा मिट्टी या करेवा निच्छेप करेवा मिट्टी या करेवा का निच्छेप जो है कस्मीर में पाया जाता है या सैफ्रोन के लिए बहुत उप्योगी है सैफ्रोन की खेती केसर की खेती उसमें किया जाता है करेवा जो निछेप है हिमानी से सम्दित है इसमें हिमानी के मोटे निछे पता हिमोर उपस्कित होते हैं हिमोर कहते हैं हेम के द्वारा जो भी अपर्द चीदें बहा कर लाकर जहां छोड़ दिया जाता है उसे हिमोर के अवसिश्भणार्त है जमू कस्मेर में पीर पंजाल सिरेणियों के किनारे में पार्समों कमत होता है किनारे 1500 से 1850 मीटर के उचाई पर मिलने वाली जेलिये निछेफ है ये करेवा निछेफ कहलता है ठीक है हेम के द्वारा करेवा निछेफ निर्मित होता है चलिए अगला है प्रस्न चीनी का कटोरा किसे कहते है तो ये चीनी का कटोरा यहाँ पुछा गया है ऐसे वर्ल में चीनी का कटोरा क्यूबा तुका जाता है लेकिन यहाँ पर उत्तर परदेश को चीनी का कटोरा बताया गया है कि चियालिस्थ चीनी की में उत्तर प्रदेश में है और 133 प्लस लाग तन का उतपादन चीनी का होता है प्रती वर्ज बिश्ट के टोपर किस खनीज उत्पादन में भारत विश्व में अग्रनी है। अबरक के उपाद। चादरी अफ्रक शीट माइका। कुल विश्व का 80% उत्पादन और 60% ब्यपार सीट माइका का भारत के दोरा हुदा है। चादरी अफ्रक का। जार्खन में अबरत आंध पर्देश में राजिस्थान में बिहार में बिहार का नवादा का चेत्र में अबरत पादन गया का चेत्र में होता है चीक है इसन भारत में कुल लव ऐस का बिश्व का 10.75 भंडार है लव में भारत में पुरी बिश्व का 10.75 भंडार है मात्रा वन गुन बत्ता दोनों अधार पर सर्वक्रिस्ट है अच्छा लव ऐस भारत में पाये जाता है तो इस परकार से हम लोग 64 का question देख लिए जोगरफी में जो कि भारत का भूगोल से है ठीक है इसके अलावे फिर हम लोग बिहार जब पढ़ेंगे तो बिहार का भूगोल देखेंगे और फिर जब 20 पढ़ेंगे फिजकल पढ़ेंगे तो वहाँ पर उस question को लोग देखेंग CWG जो question रहा है कि कोपेन के नुसार CWG जो है किदर का जलवायू पाए जाता है तो यह बिहार की जलवायू में बिहार का उत्तर बिहार का या गंगा के मैदान का जलवायू है गंगा मैदान की जलवायू गंगा मैदान की जलवायू को हम लोग CWG कहते हैं तो याद रख पूर्वी भारत के उतरी भारत के चेत्र में पाय जाता है, एडबलू प्राइदिक प्रथार पर बी डबलू एच डबलू मरवस्ता लिए चेत्र में राजस्थान में पाय जाता है, और यह हो गया धूर्बिये में, एक छुटा हुआ यहाँ पर बताते हैं, जब वो कस्मिर्ट के सेटर में धुलबी यह बहुत ठंडा है अड़ी अपसी हुआ अगनाचल परदेश में जो की हीली एरिया में पाए जाता है और एक और बता रहे हैं आपको A.M. A.M. जलबायू कोपेन के अनुसार कहां पाए जाता है यह मालाबार तरट पर कोरुमंदल करते है मालाबार जहां पर मौंसून आता है सबसे पहले मालाबार और कोरुमंदल कोरुमंदल ठीक है दोनों तठ उपर A.M. परकार के जलबायू कोपेन के अनुसार पाए जाता है याद रखिए तो A.M. हो गया जैसी आप कस्मिर में जाएंगे तो वहाँ पर E हो जाएगा DFC अरुमाचल परदेश में होगा और अरुमाचल परदेश के अलाबे इधर उत्राकंड और हिमाचल परदेश में भी DFC पाए जाता है और B.W.H.W. ठीक और एको तक B.S.H.W. तो ये दोनों राजस्थान में सबसे जाएदा जो थार्माचल पूरा गर्म है वहाँ पर B.W.H.W. है और जो उससे बाहर जो उत्तर परदेश दिल्ली से सटा हुआ राजस्थान का छेतर है वहाँ पर B.S.H.W. जलवाईउ कोपें के नुसार पाइलर प्रदेश दिल्ली से सबी आपको याद हो गया होगा चलिए आगे देखते हैं कैमूर का पठार परशिद्ध है कैमूर जो है बिहार में यह रोतास का पठार जो है वो परशिद्ध है चुना पत्थर अस्लातिरती के लिए चुना पत्थर परधान चेटर के लिए इधारी एक है गुप्त धाम यह गुप्त धाम एक दर्सनी अस्ल है यहाँ पे गूफा में लोग जाते हैं इंचेटर में चुना परधान अस्ला चुणво है चलिए आगे देखते जिए पर 0.9% मानव जनसंख्या का बसाग है या बिंध परवत स्रेनी का पुर्भी हिस्सा है ठीक है बिंध परवत का पुर्भी हिस्सा है चुनापत्था प्रधान शेट बिंध परवत जो कि लगभा गुजराथ पस्ची में गुजरात की सिमा से उत्तर और पुर्व की ओर जाता है बिहार का कैमूर तक फिक फोड़ा सा आगे बढ़ते हुए यह आगे चला जाता है राजमाल की पहाड़े तक तो जो बिहार का पश्मी भाग में कैमूर वाला जो च्छेट रहे वो चुनापत्थर प्रधान शेता है चलिए आगे देखते हैं एंपी में कट्रेंगी जबलपूरस से शुरू होता है यहां इंचरे लिए मुख्षण से जाना जाता है चुना पत्थर प्रधान छेत्र का जाना तर्भाग मर्द परदेश में पाए जाता है कटनी सतना मैहर रीवा और उसी का पुर्वी भाग बिहार में परवेश करता है कैमूर में चलिए आगे देखते हैं हाँ भारत का कौन सा राज रवड उत्पादन में अगरनी यह तो बहुत पहले से जानते हैं बच्चा वाला कोशन पुछा हुआ विप्यासी में केरल चीक है रवड का उत्पादन वहीं होगा जहां पर 250 सेंटीमीटर से अधिक बरसा प्राप्त होगा ठड़ा आउसत वासिक बरसा 250 सिंटीमीटर से लेख होना चाहिए और टेंपरिचर भी उना चाहिए अर्फात भूमद रेखिए जलबाईउ होना चाहिए ठीक है यहां लिखा हुआ है भूमद रेखिए जलबाईउ छेतर में रवड का उत्पादन होता है रवड जो लेटेक्स से तियार किया जा उसके बाद करनाटक में चली आगे देखते हैं यहां पे लिखा गया है करनाटक सुरज मुखी एबं सुपारी के उत्पादन में भी अगरनी है सुरज मुखी जिसे तेल प्राप्त होता है और सुपारी समझ रहा है जो कि पान वेगरा में खाए जाता है सरवादिक बंच्षेतर है सरवादिक बंच्षेतर देखे पूछा गया है एंसर रोनाचल परदेश लिया है इसलिए लिया है चुकि यहां पर MP नहीं है देखे लिख दिया गया है नहीं तो MP होगा सरवादिक बंच्षेतर पिछले दिन भी एक कोशन आ चुका है 66 में भी हम लोग देख रहे थे सरवाधिक बंद छेतर और सरवाधिक बंद परतिसत वाली बात है तो लेकिन यहां पे MP सरवाधिक बंद छेतर के रूप में आप्शन नहीं है तो उसके अनुसार से रुणातर परदेश हो जाएगा ठी तहीन से पैटर्ण आपको जो जो ूसिक्स का बताए 65 का बताए 64 का बता रहे सबी फिर अपने कोशन में घर में देखएगा तो पून रूप से कोशन आपको देखने को मिलेगा ठीक है और ब्याक्थियां उहां भी होगा आपके पास लेकिन यहां जो ब्याक्थियां किया हुआ फिर जो आप एक्स्टा बता रहे हैं जाएद आप समझ पा रहे होंगे ठीक है चलिए आगे देखते हैं सब्सक्राइब आज एक तारीख है आज के बाद से कोई इग्नोरेंस नहीं होना चाहिए पढ़ाई में आज एक तारीख है आज से लगातार अगले 31 जुलाई तक पढ़ाई कीजिए और उसके बाद देखें कि कितना फरक आता अपना रूटीन मेंटेंड कीजिए नो टाइम अपना टाइम को लाप्स ने कीजिए एक मैना तक कंटिन्यू पढ़िए 67 एनी हाव आप सेलेक्ट हो जाईएगा तो फिर कल दो तारीख भी छुटते चला जाएगा फिर यह मैना घर्थ में चला जाएगा लगातार पढ़िए ठीक है आज कर पहला दिन है यह मैना का देखें यहां पर दिखाया गया है पिछले दिन भी यह को से रिपिटेशन हुआ है सिस्टी सिक्स ना गया है देखें देश में फूल बंचेतर है चोबित समलचा एमपी में सबसे ज्यादा उसके बाद अरुनाचल पर देश शटिस गरोडी सा इस तरह से यहां पर दिखा लेगा है बंचेतर है चलिए अगला प्रस्ट है कौन मिटिया नदियों द्वारा निर्मित होती है इतना असान है जल के द्वारा मिट्टी जो बनता है नदी का मतलब जल है ना तो जल के द्वारा बनने वाली मिट्टी को कहते हैं जलोड मिट्टी इंगलिस में कहते हैं अ जैसे हम लोग कह सकते हैं देखिए यह गंगा नभी है और यह यमना है तो गंगा यमना का यह द्वाब छेद्र है किस मिट्टी के लिए जाना जाता है जलोड के लिए जलोड मिट्टी गंगा का यह खादर बांगर टराई है ना किस मिट्टी के लिए जाना जाता है यह हुआ खादर बांगर तराई ठीके यह सब्सक्राइब तत्या है खादर उसके बाद बांगर और उसके बाद तराई तょग चांडर को आगे इसमें देखते हैं कैता हलकी बूरी रंग दूमट प्रकार होती यह जो जलोड मिट्ट्टी है बूरी रंग्री होती है और दूमट होती है दोमट का मतलब जल के दौरा जो उसमें कोई एक ही प्रकार की मिट्टी नहीं पाए जाता है इसलिए दोमट प्रकार के मिट्टी होते ही यह उच भूमी में उपरी परिपक तथा निम्न भूमियों पर परिपक होती है परिपक जो अभी बता है यह हो गया खादर और ऊप परिपक होता है ठीक है यानि कि बांगर या गर्राई कह सकते हैं परिफक होगा निम्न भूमिमी में जोकी परतिवर्स है यह खादर जो हुआ नई जोलोड परिपक हो गया ठीक है इस परिपक मिट्टी कौन है नदी छेत्र में परिपक मिट्टी कौन हो गा तो answer देजेगा खादर, यदि खादर है तो वहाँ पर, चीक है, असपर समझ रहा होंगे, ओके, जैसे यहां कि हम बात कर लें तो, यह है परिपक्पमिटी, इसको हम लोग परिपक्पमिटी कहेंगे, यह जो है परिपक्पमिटी है, परिपक्प, चलिए आगे देखते हैं, अगला प्रस्ण है, चलिए थोड़ा सा और बे डिस्क्रिप्शन दिया हुगा, जरोड विसाल मैदान, नर्मदा, ताप्ती, महानदी, कृष्णा, कावेरी, केरल, इत्यादी में, पंदरा लाख बर किलोमेटर चेतर पर प्षैला हुगा, अदेखी यहां पे नहीं लिखा ग गंगा, यमना, कोसी, गंदक, है न, ये सभी नदी के द्वारा जलोड मिटी का निर्मान होता है, जलोड मिट्यों में पुटास वह चूना पत्थर मिलता है, ठीक है, पुटास, लेकिन इसमें फास्पोरस, नाट्रोजन, जिवास्म, ठीक है, नहीं पाए जाता है, या ठीक है, क्या पाए जाता है, तो चूना पत्थर और पुटास, नहीं पाए जाता है, ठास्पोरस से नाट्रोजन है, जिवास्म, जिसमें नाट्रोजन कम है, या भारत की सभी मिटी में नाट्रोजन कम है, उसमें यूरिया का उप्योग किया जाता है, ठीक है, आप देखत यूरिया का बोरा पे 40% नाट्रोजन दर्ता लिखाऊ चलिए आगे देखते हैं हारत में जल बिधुत का योगदान कूल बिधुत में कितना परतिशत है रट लेना है 22 सबसे ज्यादा क्या चीज़ का है तो वो है तापिय बिधुत का लगबग 65% से अधिक है ठीक है टापिय देखिं याँ पर लिखा गया 70% से अधिक रहेगा हम इसा तापियल ठीक है और बाश्ट पर्तिसथ जल लगबगगगा चलिए आगे देखते हैं अगला है तक कि तो में सर्वादी सूती बस्त का कार खाना है तो परन सा जगह जाता है तो कोयंबतूर को दर्चीन भारत का मैंचेस्टर को ही कहते हैं डर्चीन भारत का मैंचेस्टर को लेकिन भारत का पोटनों पॉलिस चिक है मुंबई सहर को का जाता है यार रखिएगा अगला प्रस्ण है अगला प्रस्ण है तामबा के लिए कौन प्रस्षित है तो खेतरी राजस्थान में राजस्थान का खेतरी राजस्थान का जो खेत्री है वो तामबा के लिए जाना जाता है सिंदु घाटी काल से ही सिंदु घाटी सबेता में भी खेत्री का वर्णन है तामबा के लिए तामबा उत्पादन के लिए जुन जुन जिला राजस्थान में खेत्री ठीक है परसिद है एक बाला घात MP में भी और सिहभूम ज्हाζखंड में भी कहीं पे घात सिला लिखा हुआ रहेगा घात सिला तो यह भी तमबा के लिए ज्ढ़कंड के लिए तमबा में राज़फान सबसे नंबर उन रहा हमारत में उसके बाद ज्हारखंड है फिर मज़ब प्रदेश का इस्थान है चलि आगे देखते हैं राश्टी जलमार्ग वहन जोड़ता है जलमार्ग वहन राश्टी यह कह रहा है तो गंगान दिम राश्टी जलमार्ग है हल्दिया से इलाहबाद है अब यह पूछेगा चुकि हम तिर्षट का कोशन देख रहे हैं अब यह पूछा जाएगा तो इसका एक्टेंसटेंसन इलाहाबास तर दिया गया हें हरी दौारत हे हरीद्ध ओंका किश इसके बाद आप यह जालिए कि भारत में कूल राश्ती जल्मार्क की संख्यां है जो है जो है जील में बनाए जील में और चाउथा जो है आंध परदेश साइड में आंध परदेश में गुलाबनी को लिंक अप किया गया है फुदुचेरी से अंदर नहर बना कर और जो पाचमा है वो बोला जाए तो उरिशा पश्चिमंगाल में है है त्रणने नदी में उसको बनाए गया है और जो लास्ट छठा है त्फ्र में बनाए गया इसलती जितर में इस में इसलों कि इसलों सरसंधोर थे बंगलादेस ली चली जरूंधियद्ध एक by chocolate 1954 किलो मिटर का बराक नदी में राष्टी जल्मा शंक्या शीट से बराक बराक नदी है तो हम लोग किर्शन का भी कोशन बैंक देख लिए चलिए अब जो कल पढ़ा रहे थे अब हम लोग चेप्टर सुरू करेंगे तो कल हम लोग कुछ देखे थे जैसे ये करक रेखा वाला ये सब हम लोग कल देख लिए थे देखते हैं कहां से स्टार्ट करते हैं आपको खन ये सब बता जिए थे आपको बाकिक कल वाला क्लास का वीडियो डाल दिया गया है आप वीडियो देख सकते हैं जिनका क्लास छुट गया है अब हम लोग जो पढ़ेंगे फिजकल जोग्रफी ऑफ इंडिया का फिजोग्राफी डिविजन ऑफ इंडिया भारत का भौतिक विभाजन हम लोग अब पढ़ेंगे बहुत तेजी से दस से पंद्रा मिनट में काम कर लेना यही है भौहा किर्तिक परदेश इसी को अमलोग को पढ़ना है बाई मैं यह आप देख रहें कल यह बताय गया था उत्री परवतिये छेत्र उत्री विशाल मैदान मरवर्थलिये छेत्र मरवर्थे उच भूमी पठारी छेत्र कटिये मैदान देख समूं यह सब कल हम लोग देख चुके हैं देखें आप एक बाद विवरन दिकिया हुआ है लिखा हुआ है इसी चेप्टर को हम लोग शुरू करेंगे अब वो अगला क्लास में शुरू करे किजिए और विडियो को शेयर भी किजिए अपने ग्रूप में ओके दाट सिट